नारायण नारायण। आज की पाठ्य पुस्तक का विषय है श्री हनुमान जी महाराज, श्री राम किंकर जी महाराज। श्री राम शरणम मम। श्री हनुमान जी महाराज। श्री हनुमान जी महाराज की भूमिका रामचरितमानस में इतनी अद्भुत है कि उसकी कितनी भी चर्चा की की जाए वह कभी पूरी नहीं की जा सकती। जैसी विलक्षणता श्री हनुमान जी के चरित्र में है, वैसी किसी बिरले भक्त या महापुरुष के जीवन में पाई जा सकती है। श्री रामचरितमानस में चार घाटों की कल्पना की गई है। जैसे किसी सरोवर में चार घाट बने हों तथा उनमें भिन्न भिन्न दिशाओं से भिन्न भिन्न सीढ़ियों से उतरकर व्यक्ति सरोवर का उपयोग करता है, उसी प्रकार श्री गोस्वामी जी श्री रामचरितमानस की तुलना मान सरोवर से करते हैं। परंतु अंतर यह है कि हिमालय के मान सरोवर में सीढ़ियां नहीं है और उन्होंने श्री रामचरित रूपी मान सरोवर में सीढ़ियों का निर्माण किया तथा सीढ़ियों के माध्यम से भिन्न भिन्न दिशाओं से आए हुए साधकों को श्री रामचरित के सरोवर में स्नान करने के लिए निमंत्रित किया। वे चार घाट हैं, ज्ञान, भक्ति एवं कर्म तथा तीनों के साथ साथ उन्होंने शरणागति के रूप में एक चौथे घाट की भी कल्पना की। प्राचीन काल में सरोवर पर तीन और मनुष्यों को जल पीने के लिए मार्ग बनाया जाता था और चौथी और पशुओं के लिए भी बिना किसी सीढ़ी का एक घाट बनाया जाता था। आपने प्राचीन सरोवरों में देखा होगा कि तीन ओर से सीढ़ी होती है, पर चौथी ओर सीढ़ी न होकर सपाट घाट हुआ करते हैं, जिससे उतरकर पशु भी जल पी सके। गोस्वामी जी की मान्यता यह है कि ज्ञान, भक्ति और कर्म की दृष्टि से तो श्री राम के तत्व, चरित्र और स्वरूप का चिंतन किया ही जा सकता है, परंतु इन तीनों के अभाव में यदि किसी को असमर्थता की अनुभूति हो, जो सीढ़ियों से उतरने में असमर्थ है, और तो उसके लिए चौथे घाट का निरूपण किया गया। ज्ञान, भक्ति और कर्म के साधन के सोपान या क्रम है। एक के बाद दूसरी साधना कैसे की जाए, इन तीनों में भी एक क्रम है। जिनके जीवन में इन तीनों के अभाव की अनुभूति हो रही हो, वे क्या करें? उनके लिए गोस्वामी जी एक ऐसे घाट की कल्पना करते हैं जिसमें साधना की सीढ़ियों का अभाव है और बिल्कुल सहज भाव से उतरकर वह भी जल पीकर धन्य हो सकता है। गोस्वामी जी अपने आप को इसी घाट से जोड़ते हैं, क्योंकि अपने स्वयं के बारे में उनकी मान्यता यह है कि वे ज्ञान, भक्ति या कर्म के अधिकारी नहीं हैं। उन्होंने शरणागति या दैन्य के मार्ग इस चौथे घाट से भगवान के चरित्रा और स्वभाव का आनंद पाया। यदि आपने विचार यदि आप में विचार की सामर्थ्य है तो उसका उपयोग कीजिए, यह ज्ञान मार्ग है। यदि आप में भावना की सामर्थ्य है तो उसका सदुपयोग कीजिए भक्ति के माध्यम से। यदि आप में पुरुषार्थ और कर्म करने की क्षमता है तो आप उसका सदुपयोग कीजिए कर्म के माध्यम से। ये तो सामर्थ्य की बात हुई, लेकिन अगर असमर्थता की अनुभूति हो रही हो तो भी आप भगवान की कृपा से भगवान को प्राप्त करते हैं। जो असमर्थ व्यक्ति भगवान को प्राप्त करता है वह अपनी साधना और सा, सामर्थ्य से भगवान को प्राप्त नहीं करता, बल्कि भगवान की कृपा से भगवान को प्राप्त करता है। भक्ति, ज्ञान और कर्म में यहाँ जहाँ साधन को महत्व प्राप्त है, वहाँ चौथे मार्ग में साधन के स्थान पर कृपा को ही सब कुछ स्वीकार किया गया है। इस प्रकार उन्होंने प्रत्येक व्यक्ति को अर्थात समर्थ और असमर्थ दोनों को ही भगवान की ओर से अग्रसर करने की चेष्टा की है। समर्थ भी श्री राम के द्वारा धन्य हो सकता है और असमर्थ भी। रामायण में चार आचार्यों की कल्पना की गई है। ज्ञान घाट के आचार्य श्री शंकर जी, भक्ति घाट के काकभूषणी जी, कर्म घाट के श्री याज्ञवल्क्य जी और शरणागति तथा दैन्य घाट के श्री गोस्वामी जी स्वतः हैं। यदि हम श्री हनुमान जी के संबंध में विचार करें कि श्री हनुमान जी इन चार घाटों में से किस घाट के आचार्य हैं या किस साधना पद्धति के द्वारा वे भगवान के पास पहुँचते का पथ प्रदर्शित करते हैं, तो हनुमान जी के चरित्र में यह विलक्षणता मिलेगी कि कर्म की दृष्टि से देखें तो उनमें कर्म की पूर्णता है, और यदि भक्ति की दृष्टि से देखें तो उनमें भक्ति की पूर्णता है, ज्ञान की दृष्टि से देखें तो उनमें ज्ञान की पूर्णता है, और शरणागति की दृष्टि से देखें तो उनमें दैन्य और शरणागति की भी पराकाष्ठा है। इन चारों का एक ही पात्र में जो अद्भुत समन्वय आपको मिलेगा वह श्री हनुमान जी हैं। इसीलिए श्री हनुमान जी जिन लोगों के भगवान से मिलाते हैं उनमें बड़ी भिन्नता होती है। हनुमान जी के चरित्र में एक सूत्र आपको और मिलेगा कि हनुमान जी का रूप सर्वदा बदलता रहता है। वे ही हनुमान जी कहीं लघु कहीं अति लघु हैं। ये दोनों शब्द भी आपको मिलेंगे लंका जलाने के पश्चात। पूछ बुझाई खोई श्रम, धरी लघु रूप बहोरी, जनक सुता के आगे ठाठ भयो कर जोरी। पाँच छब्बीस। यहाँ लघु शब्द का प्रयोग है और जब लंका में बैठने लगे तब सुरसा के सामने पहले तो विशाल रूप प्रकट करते हैं, परंतु जब सुरसा ने सौ योजन का मुंह फैलाया तो हनुमान जी ने लघु नहीं अति लघु रूप बनाया। सत जोजन ते ही आनन कीन्हा, अति लघु रूप पवन सुत लीन्हा। पाँच एक दस।
कभी लघु बनते हैं, कभी अति लघु, कभी विशाल बन जाते हैं और और उसमें भी कभी बड़े होते हुए हल्के होते हैं तो कभी भारी भी होते हैं। क्या यह हनुमान जी में कोई जादूगरी है? समुद्र लांघने के पूर्व वे विशाल भी बने और उस समय विशाल बनने के साथ साथ उनका भार इतना था कि लिखा गया है, जही गिरी चरण देही हनुमंता चले सोगा पाताल तुरंता। पाँच जीरो सात। जिस पर्वत पर चरण रखकर हनुमान जी छलांग लगाते हैं, वह पर्वत हनुमान जी के बोझ से तुरंत पाताल चला गया। यहाँ हनुमान जी विशाल भी हैं और भारी भी, और जब लंका जलाने लगे तो विशाल तो इतने बन गए कि हरि प्रेरित ते ही अवसर चले मरुत उनचास, अट्टहास करी गर्जा कपि बड़ी लाग आकाश। पाँच पच्चीस। हनुमान जी ने अपने शरीर को इतना बड़ा बना लिया कि वे आकाश को छूने लगे। ऐसा लगा कि समुद्र लांघते समय भी बड़े बने थे और जब लंका जलाते समय भी बहुत बड़े बन गए। परंतु नहीं, दोनों में एक अंतर है। समुद्र लांघते समय वे विशाल भी थे और भारी भी थे, परंतु लंका जलाने के समय विशाल तो है, परंतु देह विशाल परम हरु आई, मंदिर ते मंदिर चढ़ जाई। पाँच पच्चीस एक। शरीर जितना ही विशाल है, भार की दृष्टि से वे उतने ही हल्के हैं। इस प्रकार अलग अलग रूपों में जो हनुमान जी का दर्शन है, उसका तात्विक अभिप्राय यह है कि ये जो चार पक्ष हैं, हनुमान जी उन चारों पक्षों के आचार्य हैं और जिस समय जिस समस्या का समाधान करने के लिए जिस पक्ष को प्रधानता देनी चाहिए, हनुमान जी उसी को प्रधानता देते हैं। अगर गहराई से विचार करके देखें तो चारों युगों में मुख्यतः भले ही किसी एक को दी जाए, परंतु आवश्यकता है इन चारों योगों की या चारों मार्गों के समन्वय की। जिस योग का उपयोग जिस समय किया जाना चाहिए, अगर व्यक्ति उस योग का सही सही उपयोग करेंगे तो क्या वह योग कल्याणकारी होगा? और यदि असमय में या किस समय उस योग का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यदि उसका प्रयोग करें तो वह कल्याणकारी सिद्ध नहीं होगा। एक व्यवहारिक दृष्टांत आपको दें कि एक और वैराग्य और शरीर का मिथ्यात्व है, शरीर और संसार मिथ्या है, अनित्य है आदि बातें कही जाती है। वैराग्य का मुख्य रूप से ज्ञान से संबंध है, लेकिन यदि हम किसी डॉक्टर या वैद्य के पास अपना रोग लेकर जाएं और वह हमें शरीर के मिथ्यात्व का उपदेश देने लगे तो शरीर तो नाशवान है, एक न एक दिन तो शरीर की मृत्यु होनी ही है, तुम शरीर की चिंता क्यों करते हो? तो कौन उस डॉक्टर के पास बैठना पसंद करेगा? उस समय वैराग्य की अपेक्षा नहीं है। डॉक्टर को शरीर की अनित्यता का उपदेश नहीं देना चाहिए। वैराग्य का भाषण देना उसका काम नहीं है। हमारे शास्त्र तो दोनों स्तर की बातें करते हैं। शास्त्र यह भी कहते हैं शरीमाद्यम खलु धर्म साधनम कुमार संभवम। समस्त धर्मों का मूल तो यह शरीर है, शरीर की रक्षा करो। और कहीं कह देते हैं देहेस्मिन् मार देहे स्थित माम सुरुधिरे भीमतिं त्यजत्वं जाया सुतादिषु सदा ममतां विमुच्य पश्यानिशं जगदिदं क्षणभंगनिष्ठं वैराग्यरागरसिको भवभक्तिनिष्ठः। श्रीमद्भागवत महात्म्य पाँच उन्नासी। तो शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, सत्य है कि शरीर का मिथ्यात्व सत्य है। जिस समय व्यक्ति रोगग्रस्त है उस समय शरीर के मिथ्यात्व को सामने रखकर उसकी चिकित्सा नहीं की जाएगी, बल्कि शरीर को सत्य मानकर ही दवा देकर उसको स्वस्थ करने की चेष्टा की जाएगी। उसी प्रकार से शरीर तो नाशवान है और शरीर एक दिन मिट गया और उस समय आकर कोई दवा की प्रशंसा करने लगे, दवा के चमत्कार का वर्णन करने लगे, तो इससे बढ़कर नासमझी और क्या हो सकती है। अब शरीर समाप्त हो गया तो उस समय तो वैराग्य के माध्यम से ही व्यक्ति को संतोष मिलेगा, और जब शरीर रोगग्रस्त है तो उसके लिए चिकित्सा शास्त्र की आवश्यकता है। वहाँ वेदांत शास्त्र के वैराग्य की अपेक्षा नहीं है। वस्तुतः उपयुक्त समय में ही उपयुक्त योग का उपयोग होना चाहिए। कुछ लोगों को तो किसी योग का अजीर्ण हो जाता है कि वे हर क्षण केवल अपनी ही बात दोहराते हैं। वे अव्यवहारिक व्यक्ति हैं। मुझे वह बात भूलती नहीं कि एक मेरे परिचित ने नया मकान बनाया, उसमें उत्सव मनाने के लिए संगीत का आयोजन किया तो एक गायक ने बिंदु जी का एक प्रसिद्ध पद गाना शुरू किया कि अरे मन यह तो दिन का मेला रहेगा, न कायम ये जग का झमेला रहेगा, कंधे पर ठठरी का ठेला रहेगा। लोगों ने सिर पीट लिया कि क्या यही गाने के लिए आपको यहाँ बुलाया गया था। पद तो बड़ा सुंदर और सत्य भी है, परंतु ठीक अवसर पर नहीं गाया गया। ऐसे मांगलिक अवसर पर तो मंगल भवन अमंगलहारी एक एक सौ ग्यारह चार यदि गाएं तो व्यक्ति को सुनकर प्रसन्नता होगी। इसीलिए इन योगों का प्रयोग जीवन में समुचित समय पर होना चाहिए। हनुमान जी कब छोटे बनते हैं, ये सब अलग-अलग योग है। जहाँ वे बड़े हल्के बने यह कर्म योग है, जहाँ बड़े और भारी बने वहाँ ज्ञान योग है, जहाँ लघु बने वहाँ भक्ति योग है, और जहाँ पर अतुलित बने वहाँ पर दैन्य और शरणागति का योग है। हनुमान जी इन चारों योगों का उचित समय पर उपयोग करते हैं। इन चारों योगों का ऐसा समुचित उपयोग आपको अन्यत्र कहीं नहीं मिलेगा। इस संदर्भ में मैं केवल थोड़े से संकेत आपके सामने रख दूं। श्री हनुमान जी जनक नंदिनी सीता जी की खोज में जा रहे हैं। सीता जी जीवन में लक्ष्य रूप हैं। ज्ञानियों की भी लक्ष्य वही है, भक्ति की और योगी की भी लक्ष्य वही है और कर्मयोगी की भी लक्ष्य वही है तथा शरणागति की भी परम प्राप्तव्य वे ही हैं। ज्ञानियों की दृष्टि से श्री शंकराचार्य जी कहते हैं कि सीता जी शांति हैं। शांति सीता समानिता आत्मा रामो विराजते। अगर कोई व्यक्ति तत्व ज्ञान के द्वारा शांति प्राप्त करना चाहता है तो सीता जी की खोज आवश्यक है। भक्त कहते हैं कि श्री सीता जी मूर्तिमती भक्ति हैं। सानुज सिय समेत प्रभु राजन परम कुटीर, भक्ति ज्ञानु वैराग्य जनु सोहत धरे शरीर। एक तीन सौ इक्कीस। भक्त के लिए जीवन का लक्ष्य श्री सीता जी हैं। योगाभ्यास यदि करें तो भी तुरीय अवस्था पाना लक्ष्य है। पातांजलि योग दर्शन में तुरीय अवस्था के माध्यम से ही ब्रह्म तत्व या आत्म तत्व का साक्षात्कार होता है, जिसको रामायण में बताया गया है कि सुंदरी सुंदर बरन सह सब एक मंडप राज ही, जनु जीव उर चार्यु अवस्था विभुन सहित विराज ही। छंद तीन सौ चौबीस चार। जहाँ श्री सीता जी तुरीय अवस्था हैं और जो शरणागत हैं उनके लिए वे माँ हैं, जनक सुता जगत जाननी जानकी। यों भक्त के लिए वे भक्ति है, कर्मयोगी के लिए वह आदिशक्ति है, ज्ञानी के लिए वे शांति है, योगी के लिए वे तुरीय अवस्था है और जो शरणागत रूप में नन्हे बालक हैं उनके लिए वे माँ हैं। सबको उनकी ही खोज करनी है। जब हनुमान जी सीता जी की खोज में चलते हैं तो मार्ग में भिन्न भिन्न प्रकार की समस्याएं आती है और उनका समाधान हनुमान जी अलग अलग योगों द्वारा करते हैं। श्री सीता जी लंका में है, बीच में 400 कोस का विशाल समुद्र है जिसको पार करना है। समुद्र पार करने के लिए कौन सा योग उपयोगी है? सचमुच समुद्र को पार करना बड़ा कठिन है। यह समुद्र कौन सा है? सचमुच समुद्र को पार करना बड़ा कठिन है। यह समुद्र कौन सा है? कुणप अभिमान सागर भयंकर घोर विपुल अवगाह दुस्तर अपारम। विनय पत्रिका अट्ठावन तीन। व्यक्ति का देहाभिमान ही सबसे बड़ा समुद्र है। इस देहाभिमान के समुद्र को पार किए बिना श्री सीता जी का दर्शन नहीं होगा। देहाभिमान के देहाभिमान के समुद्र को कैसे पार करें? देहाभिमान पर विजय पाना इतना कठिन है कि बड़े से बड़े उत्कृष्ट कोटि के बंदर जो देवताओं के अवतार भी हैं और गोस्वामी जी के शब्दों में जो विविध प्रकार के साधन हैं, वे समुद्र के किनारे तक तो पहुंच जाते हैं। निज निज बल सब काहू भाषा, पार जाई कर संशय राखा। चार अट्ठाईस छः।
अभिप्राय यह है कि बहुत सी बुराइयों को जीतने में जो समर्थ है, उनको भी देहाभिमान पर विजय पाना असंभव प्रतीत होता है। श्री हनुमान जी ही इस देहाभिमान के समुद्र को पार करने में समर्थ है। श्री हनुमान जी ही इस देहाभिमान के समुद्र को पार करते हैं तो वहाँ पर भी सभी योगों का सामंजस्य है। यहाँ ज्ञान योग के साथ साथ जब हनुमान जी इतना बड़ा पुरुषार्थ कर रहे हैं तो कर्मयोग भी है। यात्रा करते समय जब वे प्रभु का स्मरण करते हैं तो भक्ति योग भी है। इस प्रकार उनमें सारे योगों का समन्वय है। लंका यात्रा में हनुमान जी तीन पर्वत शिखरों पर गए। पहले बंदरों के साथ यात्रा की और स्वयं प्रभा के पास गए। उसके पूर्व पर्वत शिखर पर गए और इसके बाद जब छलांग लगाने लगे तो दूसरे पर्वत शिखर पर चढ़े और जब छलांग लगाकर सागर पार पहुँच गए तो लंका को देखने के लिए पर्वत के तीसरे शिखर पर चढ़े। ये यात्रा के तीन शिखर हैं। अलग अलग प्रसंगों में अलग अलग शिखर है। देहाभिमान के समुद्र को पार करने के पहले जरा देह से तो मुक्त हो जाइए। हमारे लिए देह का समुद्र पार करना ही कठिन हो रहा है, फिर देहाभिमान की बात ही क्या। इस यात्रा में पहला पर्वत शिखर क्या है? जब बंदर मार्ग भूल गए और प्यास से व्याकुल हो गए तो हनुमान जी पहले शिखर पर पहुँचे। यही है विश्वास का शिखर। मन हनुमान कीन अनुमाना, मरन चहत सब बिनु जलपाना। चढ़ी गिरी शिखर चहु दिसि देखा। चार तेईस चार। जब जीवन में कभी वन में मार्ग भूल जाए, जैसे बंदर मार्ग भूल गए, तो क्या करना चाहिए? वन क्या है? रामायण की भाषा में यह वन संशय है। संशय विपिन अनल सुर रंजन, छः एक सौ चौदह दो। जीवन में यदि कभी संशय आ जाए, भटकाव आ जाए तो क्या करें? हनुमान जी ने प्यासे बंदरों के लिए उस भटकाव में एक उपाय सोचा। जीवन में जब कभी अतृप्ति का अनुभव हो, संशय का अनुभव हो तो क्या करें? हनुमान जी यदि न होते तो बेचारे सब बंदर क्या करते? प्रताप भानु भी जब भटक गया, प्यासा हुआ और मार्ग भूल गया तो अंत में रावण बनना पड़ा। यह रामायण में हमने पढ़, पढ़ा है। यदि हनुमान जी न होते तो पता नहीं बेचारे बंदरों की क्या दशा होती। नीचे तो जल नहीं मिला, अब जरा ऊपर चढ़कर देखें। बंदरों ने कहा कि ऊपर जल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आप ही जरा ऊपर चढ़कर देख आइए। हनुमान जी चढ़े, चढ़ी गिरी शिखर चहु दिशि देखा, भूमि विवर एक कौतुक पेखा। चार तेईस पाँच।
यह विश्वास का शिखर है। जब संशय के वन में हम भटके तो हम ऊपर उठे और विश्वास के शिखर पर पहुंच जाएं। जब हनुमान जी ने देखा कि जल के पक्षी उस गुफा में जा रहे हैं तो हनुमान जी ने बंदरों को निमंत्रण दिया कि आइए आइए, इस गुफा में जल अवश्य है। अंगद आगे आगे चल रहे थे, परंतु गुफा में आगे चलने का साहस अंगद में नहीं था, क्योंकि उनके परिवार में जो झगड़ा हुआ वह गुफा को लेकर ही तो हुआ था। हनुमान जी ने नेतृत्व में ही सबने गुफा में प्रवेश किया और वहां सबको जल पीने को मिला और सीता जी के खोजने का उपाय भी स्वयं प्रभा से प्राप्त हुआ। स्वयं प्रभा स्वयं प्रभु की कृपा है। जीवन में जब कभी भी संशय आए तो हम ऊपर विश्वास के शिखर पर जाएं। अंत में भगवान की कृपा से भगवान की शरणागति का जल पीकर फल खाकर आगे कदम बढ़ाएं। पहला शिखर विश्वास का शिखर, जहां पर भगवान की कृपा ही कृपा दिखाई दे रही है। समुद्र लंघन के पूर्व हनुमान जी दूसरे पर्वत शिखर पर जाते हैं। वह दूसरा शिखर विचार का, विचार के द्वारा ही देहाभिमान का समुद्र पार किया जा सकता है। तीसरा शिखर जिस हनु पर हनुमान जी समुद्र पार करके चढ़े, वह तीसरा शिखर वैराग्य का है, जिस पर चढ़कर उन्होंने लंका को देखा। बहुत बढ़िया बात है, लंका को ऊपर से देखा, नीचे से नहीं। लंका कोई साधारण दुर्ग थोड़े ही है, जहां पर इतना वैभव है, इतनी सुंदरता है कि नर नाग सुर गंधर्व कन्या रूप मुनि मन मोह ही। पाँच दो छंद दो। कितना आकर्षण है वहाँ, कामिनी और कंचन दोनों का बड़ा दिव्य आकर्षण है। ऐसी लंका को यदि देखना हो तो देखते ही व्यक्ति फंस जाएगा। हनुमान जी ने भी लंका को देखा, परंतु वैराग्य के शिखर पर खड़े होकर लंका को देखा। यह बड़े महत्व का सूत्र है। इन वस्तुओं का आकर्षण जब आगे आए तो वैराग्य के ऊंचे शिखर पर चढ़ जाना चाहिए। वैराग्य के शिखर पर जाने का परिणाम यह हुआ कि हनुमान जी ने निर्णय किया कि इस लंका को तो जला देना चाहिए। लंका को जला देने का जो संकल्प जागृत हुआ, यह वैराग्य की ऊंचाइयों के कारण ही हुआ। हनुमान जी तो महतो महियान कठोपनिषद इतने विशाल हैं कि देहाभिमान उनका क्या करेगा। हनुमान जी बंदरों को आश्वासन देते हैं और समुद्र के किनारे विचार का, एकत्व का, अद्वैत का जो महतो महियान रूप है, वह रूप हनुमान जी के द्वारा प्रकट हुआ, जो विशाल के साथ साथ भारी है। जही गिरि चरण देही हनुमंता, चले सोगा पाताल तुरंता। पाँच जीरो सात। हनुमान जी केवल ज्ञानी ही नहीं है, उनमें तत्व ज्ञान का ही केवल आश्रय नहीं है। रामायण की मान्यता है कि कितना भी बड़ा ज्ञानी क्यों न हो, अगर वह भक्ति की निंदा कर, करेगा तो जे ज्ञान मान में मत तव भवहरनी भक्ति न आदरी।
जे ज्ञान मान विमत्त तव भव हरनि भक्ति न आदरी, ते पाई सुर दुर्लभ पदातपि परत हम देखत हरि। सात बारह छंद तीन। वह तो ऊपर से जरूर नीचे गिरेगा। हनुमान जी तो शिखर पर हैं, जहाँ बहुत बढ़िया उपाय गोस्वामी जी ने बताया। ऊपर उठना तो बहुत बढ़िया है, परंतु जितना अधिक ऊपर उठेंगे उतना ही अधिक नीचे गिरने का डर भी बढ़ेगा। हनुमान जी ने सोचा कि ऊपर चढ़ तो गए, लेकिन कोई संभालने वाला भी तो चाहिए। तब गोस्वामी जी ने बहुत बढ़िया सूत्र दिया कि हनुमान जी ने क्या किया। बार बार रघुबीर संभारी, तर के उपवन तनय बल भारी। पाँच जीरो छः। बार बार प्रभु का स्मरण किया। महतो महियान हो जाने के बाद भी हनुमान जी के चरित्र में जो भक्ति का पक्ष दिखाई देता है, उसी का आश्रय लेकर वे आगे बढ़ते हैं। जिमि अमोघ रघुपति कर बाना, एही भांति चलेउ हनुमाना। पाँच जीरो आठ। बाण को देखकर लगता है कि बाण चल रहा है, परंतु बुद्धिमान व्यक्ति यह जानता है कि बाण में स्वयं चलने की शक्ति नहीं है। बाण धनुष के द्वारा चलाया जाता है और धनुष धनुषधारी के द्वारा चलाया जाता है। चलाने वाले की भुजा में जितनी अधिक शक्ति है, बाण उतनी ही तीव्र गति से जाता है। हनुमान जी ने कहा कि चलता हुआ तो मैं दिखाई देता हूँ, लेकिन मैं तो बाण हूँ, जिसको चलाने वाले धनुषधारी हमारे प्रभु हैं और वे अपनी शक्ति के द्वारा जो कार्य मुझसे लेना चाहते हैं वे वही कार्य करते करने लगता हूँ। इस तरह से हनुमान जी भक्ति संयुक्त ज्ञान के आश्रय से उस देहाभिमान के समुद्र को पार करते हैं, उनके विघ्न बाधाओं को पार करते हैं। जब मैनाक पर्वत उनसे विश्राम करने के लिए कहता है तो तुरंत सूत्र दे देते हैं कि हनुमान ते ही परसा कर पुनि कीन प्रणाम, राम काजु कीन्हे बिनु मोहि कहाँ विश्राम। पाँच एक। यह है हनुमान जी का भक्ति युक्त ज्ञान योग, जिसमें कर्मयोग भी है, क्योंकि वे श्रेष्ठतम कर्म करते हुए भी ज्ञान और भक्ति का आश्रय लिए हुए हैं। इसके बाद सुरसा सामने आकर खड़ी हो गई और कहा कि मुझे भूख लगी है और देवताओं ने मुझसे कहा है कि तुम एक बंदर को जाकर खा लो। हनुमान जी तब इससे प्रार्थना करते हैं कि अभी नहीं, बाद में खा लेना। राम काजु करी फिर मैं आवो, सीता कर सुधि प्रभु ही सुनाओ। तब तव बदन पैठी उज आई, सत्य कहो मोई जानते माई। पाँच एक चार और पाँच। सुरसा ने कहा कि मुझे भूख तो अभी लगी है, तुम इतने आगे का आश्वासन दे रहे हो, मैं तो अभी खाऊंगी। पहले तो विनम्रता से सुरसा को समझाने की चेष्टा की, लेकिन जब सुरसा नहीं मानी तो हनुमान जी ने चुनौती के शब्दों में कहा कि फिर खा क्यों नहीं लेती। ग्रससी नमोहि कहे हनुमाना। पाँच एक छः। तुम यदि खा सकती हो तो खा लो। फिर सुरसा और हनुमान जी में होड़ लग गई। जो जन भरी तेहि बदन पसारा, कपितनु कीन दुगुन विस्तारा। सोरह जोजन मुख ते ठयहु, तुरत पवन सुत बत्तीस भयहु। जस जस सुरसा बदन बढ़ावा, तासु दून कपि रूप दिखावा। पाँच एक सात नौ। देहाभिमान के समुद्र को पार कर लिया और मैनाक के रूप में जो स्वर्ण का पर्वत था उसका भी लोभ हनुमान जी के मन में उत्पन्न नहीं नहीं हुआ। इतना बड़ा कार्य करने के बाद कोई विघ्न आता है कि नहीं, जिसके बाद सुरसा जरूर आती है। त्यागियों के सामने सुरसा जरूर खड़ी होती है। हनुमान जी ने जब सबसे बड़ा त्याग किया तो सुरसा आकर खड़ी हो गई। सुरसा कौन है? लोकेशना की ही सुरसा है। त्याग करने के बाद लोग हमको त्यागी कहें और हमको सब त्यागी समझे, इस इच्छा से बचना बड़ा कठिन है। हनुमान जी ने सुरसा से कहते हैं कि अभी नहीं, पहले मैं राम काज तो कर लूँ और मेरे जीवन का लक्ष्य है। पहले मैं श्री राम का संदेश सीता जी के पास और सीता जी का संदेश श्री राम के पास पहुंचा दूं, तब उसके बाद तुम मुझको खा लेना। सुरसा समझ गई कि जब ये दोनों काम तुम कर लोगे तो फिर मैं तुम्हें क्या खा पाऊंगी। खाने की बात तो अभी है, अभी मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। और तब हनुमान जी चुनौती दे देते हैं। इसके बाद हनुमान जी का कर्म योग है, वे संघर्ष के लिए चुनौती दे देते हैं। जैसे जैसे सुरसा बदनु बढ़ावा। पाँच एक नौ। होता यह है कि सुरसा का मुख यदि बड़ा हो जाए तो त्यागी का शरीर यदि छोटा हो जाए तो बड़ा संकट सामने आने की संभावना है। लोकेशना बड़ी हो या और व्यक्ति छोटा हो तो डर यही है कि लोकेशना खा जाएगी। लोकेशना यही है कि जैसे हम हैं लोग हमको उससे भी अच्छा कहकर पुकारें, यही लोकेशना की वृत्ति है। लेकिन हनुमान जी इतने महान हैं कि जो जो लोकेशना बढ़ती है हनुमान जी अधिक बढ़ते जाते हैं। लेकिन अंत में हनुमान जी ने बड़ा विचित्र और अद्भुत कार्य किया। सुरसा ने सौ योजन का मुंह फैलाया, हनुमान जी उससे दूने दो सौ योजन के बन गए सकते हैं। पर हनुमान जी ने सोचा कि बड़े बनकर लोकेशना को जीता नहीं जा सकता, लघु होने पर भक्षण किए जाने का डर है। अतः हनुमान जी अति लघु बन गए। अति लघु का क्या अर्थ है? यदि अंकों में कहें तो एक लघु है, परंतु शून्य अति लघु है। हनुमान जी शून्य बन गए क्योंकि हनुमान जी ने सोचा कि जब तक दिखाई दूंगा तब तक ही तो लोकेशना खाएगी, जब शून्य बन जाऊंगा तो दिखाई ही नहीं दूंगा तो खाएगी कैसे। अपने आप को दिखाने की, प्रदर्शित करने की वृत्ति जब तक है तब तक लोकेशना जरूर खा सकती है। लेकिन जब अपने आप को बिल्कुल शून्य बना लिया तो सुरसा ढूंढने लगी कि बंदर कहाँ चला गया।
सुरसा हनुमान जी को खोज नहीं पाई। हनुमान जी उसके मुख में बैठ गए, लेकिन सुरसा को पता नहीं चला। अपने को शून्य बना लेना ही कि हम कुछ हैं ही नहीं। यदि शरणागति और दैन्य का पक्ष है, जब हम कुछ हैं ही नहीं तो तुम हमें क्या खाओगी? अगर हम कुछ होते तो खा सकती थी, हम तो शून्य हैं। हनुमान जी मुख से निकल आए और फिर भी कितनी विनम्रता से कि सुरसा को हरा देने के बाद भी सुरसा को फटकारा नहीं, बड़ी विनम्रता से सिर झुकाया, सुरसा को प्रणाम किया। बदन पैठी पुनि बाहर आवा, मागा बिदा ताही सिरुनावा। पाँच एक ग्यारह। यह जो विनम्रता की पराकाष्ठा है वह दर्शनीय है। हारने पर तो प्रणाम करना ही पड़ता है, परंतु जीतने के बाद भी इतनी विनम्रता है कि हारे हुए को भी प्रणाम करते हैं। हनुमान जी से किसी ने पूछा कि आपने सिंहिका को तो मार डाला, फिर सुरसा को क्यों नहीं मारा? दोनों ही आपको खाना चाहती है, सिंहिका भी और सुरसा भी। हनुमान जी ने कहा कि भाई, सिंहिका ईर्ष्या थी, ईर्ष्या की वृत्ति दूसरे को गिराने में आनंद का अनुभव करती है। सिंहिका ऊपर उड़ने वाली छाया को पकड़कर उसे नीचे गिरा लेती थी। जितने ईर्ष्यालु होते हैं वे देखते रहते हैं कि जरा भी कोई हमसे ऊपर उठता हुआ दिखाई दे तो उसको नीचे गिरा दे। दूसरी को नीचे गिराने की ईर्ष्या की वृत्ति बड़ी घातक है, उसको तो तुरंत मारना ही चाहिए। लेकिन लोकेशना को इसलिए नहीं मारना चाहिए कि भले ही लोकेशना में दोष हो, परंतु लोकेशना के कारण व्यक्ति भले काम तो करता है। लोकेशना के द्वारा अच्छा काम करने की प्रेरणा तो मिलती है, इसीलिए उसको मारने की आवश्यकता नहीं है। उसमें राग न रहे, इसकी आवश्यकता है। परिणाम क्या होता है कि सुरसा आशीर्वाद देकर हनुमान जी को विदा करती है। राम काज सबु करही तुम बल बुद्धि निधान, आशीष देई गई सो हर्षि चले हनुमान। पाँच का दो। यह शरणागति और दैन्यत्व का स्वरूप है। यह तो बड़ा विस्तृत प्रसंग है। श्री हनुमान जी ने वैराग्य के शिखर से लंका को देख लिया और तब निर्णय किया। पुर रखवारे देखी बहु कपि मन की न विचार, अति लघु रूप धरो निसी नगर करो पैसार। हनुमान जी ने विचार किया कि लंका में बैठने के लिए भी मुझे अत्यंत छोटा बनकर ही बैठना चाहिए। सिंहिका के सामने हनुमान जी बड़े बने तो उनको लगा कि बड़ा बनने पर ही ईर्ष्या हो सकती है, इसीलिए जब लंका में बैठना है तो अति लघु लघु बन जाना चाहिए। हनुमान जी ने अपने को मच्छर के समान बना लिया। अब कुछ लोग तो इसे पढ़कर इसी में उलझ जाते हैं कि मच्छर बन गए तो अंगूठी कैसे रखी, अंगूठी बड़ी थी कि मच्छर बड़ा था। वैसे ही हनुमान जी मुद्रिका को प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही, जलधि लांगी गए अचरज नाही। हनुमान चालीसा।
जब अशोक वाटिका में सीता जी को मुद्री दी तो उसको धो लिया था कि वैसे ही झूठी दे दी। स्थूल में इतनी दृष्टि आ गई कि सारा तत्वज्ञान बह गया। यही हिसाब लगाने की कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है। अरे भाई, उसके पीछे तो निहित तात्पर्य है, उसको समझना चाहिए। मुद्री बड़ी है कि छोटी, उसका तत्वज्ञान यह है कि राम नाम बड़ा ही छोटा है। सीता जी की खोज में जब बंदर चले तो सबने प्रणाम किया और प्रभु ने सबको आशीर्वाद दिया। सबने अंत में हनुमान जी आए तो प्रभु को हंसी आ गई कि लेने के लिए तो सबसे बाद में आना घाटे का सौदा हो सकता है। हनुमान जी ने कहा कि प्रभु, आपने बड़ी वस्तुएं सब बांट दी, अब अंत में जो छोटी वस्तु बची है आप वही मुझे दे दीजिए। आप सारा शास्त्र, सारा उपदेश लोगों को बांट दीजिए। आपने परशुराम जी से स्वयं यह कहा था कि मेरा तो छोटा सा नाम है राम, राम मात्र लघु नाम हमारा, एक दो सौ इक्यासी छः। बाकी सब कुछ दूसरों को दे दीजिए, लेकिन बस यह राम नाम जो छोटा सा है उसे मुझे दे दीजिए। यह दो अक्षर का इतना छोटा सा है, पर बड़ा इतना कि इसमें सारा ब्रह्मांड समाया हुआ है। बंदौ राम नाम राम रघुबर को, हेतु कृसानु भानु हिम कर को। श्री हनुमान जी उस राम नाम का आश्रय लेकर जो महतो महियान है, बड़े से बड़ा है और छोटे से छोटा भी अणोरणीयान है, उसका आश्रय लेकर लंका में प्रविष्ट होते हैं। हनुमान जी में इतनी विनम्रता है, इतनी निराभिमानिता है कि यह कहना अधिक ठीक होगा कि मुदिरा में हनुमान जी है, न कि हनुमान जी के मुख में मुद्रा। यद्यपि दोनों बातें हैं, राम नाम हमारे भीतर है कि हम राम के भीतर हैं, लेकिन लंका भी कोई साधारण नहीं है। कितनी सावधानी है कि मसक समान रूप कपिधरी, लंका ही चले सुमिरी नरहरि। पाँच तीन एक। जब घुसे तो कितनी पैनी दृष्टि दुर्वृत्तियों की। लंकिनी ने इतने छोटे बनने के बाद भी हनुमान जी को देख ही लिया और तुरंत उससे कहा कि क्या तुम यह समझ रहे हो कि मैं तुम्हें देख नहीं रही हूँ? कुछ लोगों में दूसरे के दोषों को देखने की बड़ी पैनी आंख होती है। वे सूक्ष्म दृष्टि से दूसरों के दोष ढूंढ लेते हैं, चाहे कितना जितना दोषों का अभाव क्यों न हो। लंकिनी ने पकड़ लिया और पूछा कि कहाँ जा रहे हो? लंकिनी ने यह भी कहा कि तुम चोर हो। हनुमान जी ने पूछा कि मैं चोर कैसे हूँ? बोली कि यदि चोर न होते तो छिपकर जाते क्या? लंकिनी की मान्यता है कि जो बड़ाई दिखाई दे वह बड़ा है, जो छिपकर कोई काम करे वह चोर है। हनुमान जी ने सोचा कि इसको मुक्का मारने की आवश्यकता है। वे फिर बड़े बन गए और मुक्का मारा। यह वैराग्य का मुक्का है।
प्रबल वैराग्य दारुण प्रभंजन तनय विषय बन भवन मीव धूमकेतु। विनय पत्रिका अट्ठावन का आठ। श्री हनुमान जी हैं प्रबल वैराग्य और लंकिनी है प्रवृत्ति। यह बड़े बड़े महापुरुषों को, बड़े बड़े त्यागियों को खा जाने वाली है। यह प्रवृत्ति का चक्कर बड़ा विकट है। जब प्रवृत्ति पकड़ ले और खाने के लिए प्रस्तुत हो तो मुठिका एक महाकपिहानी रुधिर बमन धरनी धनमनी। जब हनुमान जी का मुक्का कस करके लगा तो मुंह के बल गिर पड़ी और मुंह से रक्त निकलने लगा। वैराग्य का मुक्का लगने पर विरक्त होकर स्वाभाविक विरक्त होना वैराग्य का मुक्का लगने पर विरक्त होना स्वाभाविक है। महात्माओं के लिए विरक्त शब्द का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार हनुमान जी ज्ञान के आधार पर बड़े हो गए और वैराग्य का मुक्का लगाकर प्रवृत्ति पर प्रहार करके उसके राग के रक्त को कम कर दिया। इसके पश्चात प्रवृत्ति हाथ जोड़कर हनुमान जी के समक्ष खड़ी हो गई। हनुमान जी ने कहा कि तुम चोरों के खाने वाली बिल्कुल नहीं हो, क्योंकि अगर तुम चोरों को खाने वाली होती तो सबसे पहले रावण को खाती, जो सीता जी को चुरा कर लाया है। मैं तो चोर का पता लगाने आया हूँ, तो मुझे ही चोर समझ रही है और असली चोर है उसी को अपना स्वामी समझ बैठी है। यदि तेरा विपरीत ज्ञान है तो सत्य को असत्य और असत्य को सत्य समझती है। मोह का महत्वपूर्ण और ज्ञान को महत्वपूर्ण नहीं मानती। सत्संग के परिणाम स्वरूप लंकिनी में परिवर्तन हुआ और उसने कहा, प्रबिसी नगर कीजे सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। पाँच चार एक। जब हनुमान जी अशोक वाटिका में पहुंचे तो क्या किया? सीता जी का दर्शन करना है। सीता जी साक्षात भक्ति हैं, क्या बनकर गए? उनके पास तो प्रत्येक वेश है। अशोक वाटिका में बैठे तो गोस्वामी जी ने लिखा, तरु पल्लव महु रहा लुकाई, करई विचारो करो का भाई। अशोक वाटिका के वृक्ष के पत्तों की आड़ में छोटे बनकर छिप गए। माँ के सामने हनुमान जी छोटे बालक बनते हैं। यह भक्ति योग है। भक्त तो अपने को छोटा मानता है। लघु रूप भक्ति योग है और वहीं से लघु बनकर ही राम की कथा कहते हैं। बड़े बनकर राम की कथा कहना तो अभिमान से कथा कहना है, छोटे बनकर कथा कह रहे हैं। कथावाचक कहीं दिखाई नहीं दे रहा है और पूरी कथा सुनने को मिल रही है। कितनी बढ़िया बात है। श्रोता तो यही पसंद करता है कि कथावाचक भी दिखाई दे। माँ के मन में भी कथावाचक को देखने की इच्छा उत्पन्न हुई, किंतु हनुमान जी ने जो कथा सुनाई वह पर्दे की आड़ में से कथा सुनाई। इसका अर्थ यह है कि कथावाचक अपने को न दिखावे और कथा के माध्यम से भगवान को दिखा दे।
जो अपने को दिखाने की चेष्टा करेगा वह उतनी ही मात्रा में बंटवारा कर लेगा कि इतना अपने को दिखाना है और इतना भगवान को। लेकिन जो अपने को नहीं केवल भगवान को ही दिखाना चाहता है, रामचंद्र गुण बरने लागा, सुनत ही सीता कर दुख भागा। पाँच बारह पाँच। पर श्रोता के मन में वक्ता को देखने की इच्छा होती है, इसीलिए सीता जी ने कहा है कि श्रवणामृत जेहि कथा सुनाई, कही सो प्रकट होती किन भाई। पाँच बारह सात। तब हनुमान जी छोटे से बंदर के रूप में सामने आ गए तो देखकर माँ को घबराहट हो गई और वे पीठ घुमाकर बैठ गई। पीछे माँ ने एक दिन पूछा कि जब मैं पीठ घुमाकर बैठ गई तो तुमको बुरा तो नहीं लगा? हनुमान जी ने कहा कि माँ, आपने तो बहुत अच्छा किया, क्योंकि आपने देखना बंद कर दिया। इसका अर्थ यह यही है कि सुंदर तो राम कथा है, कथावाचक तो बंदर ही है, उसको देखने की बात ही क्या है, इसमें दुखी होने की क्या बात थी। आपने चरित्र में जो होता है वह आपके अनुकूल ही है। वहाँ पर भी हनुमान जी को दोनों योगों का आश्रय लेना पड़ा, बड़ा भी बनना पड़ा और छोटा भी। बहुत बढ़िया सूत्र है गोस्वामी जी का। हनुमान जी तो बेटा शब्द सुनने के लिए व्यग्र हैं, इसीलिए बिल्कुल छोटे बने रहे और छोटा बनना काम आ गया। हनुमान जी ने कहा कि कछुक दिवस जननी धरु धीरा, कपिन सहित अहहि रघुबीरा। पाँच पंद्रह चार। कपिन सहित सुनकर माँ ने इस नन्हे से बंदर को इतना बड़ा दावा करते देखा कि हम लोग आवेंगे और राक्षसों को मारकर आपको छुड़ाकर ले चलेंगे, तो माँ का वात्सल्य उमड़ पड़ा, क्योंकि वात्सल्य का स्वभाव है कि वह बड़े में न होकर छोटे में ही होता है। माँ ने कहा कि हे सुत, कपि सब तुम्हारी समाना। पाँच पंद्रह छः। बेटे, क्या सारे बंदर तुम्हारे समान ही हैं? माँ के मुख से पुत्र शब्द सुनकर हनुमान जी धन्य हो गए और कृतकृत्य हो गए। जब हनुमान जी ने अपने आप को बड़ा बनाकर दिखाया, छोटे बनने और बड़ा बनने में अंतर क्या है? जो बड़ा तो बन जाए और छोटा न बन पाए वह अभिमानी हो गया। जो छोटा और बड़ा बनना नहीं जानता उसका छोटापन तो उसकी असमर्थता है, उसकी विशेषता नहीं, उसमें बड़ा बनने के लिए सामर्थ्य नहीं है। मोरे हृदय परम संदेहा, सुनि कपि प्रकट कीन निज देहा, कनक भूधराकार शरीरा, समर भयंकर अति बलबीरा। पाँच पंद्रह सात आठ। हनुमान जी ने ज्ञान योग से के माध्यम से अपना यह श्रेष्ठतम रूप प्रकट किया। सीता मन भरोस तब भयो, पुनि लघु रूप पवन सुत लयो। पाँच पंद्रह आठ। हनुमान जी इतने सावधान हैं कि तुरंत छोटे बन गए। माँ का संशय मिटाने के लिए तो ज्ञान योग का आश्रय आवश्यक था और उसके द्वारा माँ का संशय मिटा। लेकिन फिर हनुमान जी ने सोचा कि नहीं, ऐसा न हो कि मैं मैं घाटे में रह जाऊं और माँ मुझे बड़ा बेटा मान ले, मुझे तो छोटे बेटे का संबंध जोड़ना है। माँ ने पूछा कि तुम बढ़ते रहते हो तो वह असली है कि यह असली है, तुम छोटे हो कि बड़े? हनुमान जी ने कहा, माँ मैं तो छोटा हूँ, परंतु प्रभु का प्रताप बड़ा है, इसीलिए उनके प्रताप से मैं बड़ा हो गया, यही दिखाना था, मैं तो बिल्कुल छोटा हूँ। माँ ने प्रसन्न होकर तुरंत आशीर्वाद दे दिया कि आशीष दीन राम प्रिय जाना, हो तात बल सील निधाना, अजर अमर गुण निधि सुत होऊ, करहु बहुत रघुनायक छोहु। पाँच सोलह दो। हनुमान जी ने छोटा बनकर माँ के वात्सल्य का पूरा आनंद लिया और कहा, सुनहु माँ तुमहि अतिशय भूखा, लागी देखी सुंदर फल रूखा। पाँच सोलह आठ। कहाँ तो इतनी ऊंची ऊंची बातें हो रही थी और कहाँ भूख लगने की बात लगने लगी। तात्पर्य यह था कि जब मुझे पुत्र कहा तो माँ और बेटे के बीच में खाने पीने की ही चर्चा चलती है। बेटा तो माँ से यही कहेगा कि माँ मुझे भूख लगी है, भूख मिटाओ, और इसी क्रम में लंका जलाते समय सभी योगों का आश्रय लेते हैं। जब वे विशाल बनकर भी हल्के बने तो यह कर्तृत्व का भार नहीं है। हनुमान जी जब नागपाश से अपने को मुक्त करते हैं तो इसके लिए अपने को छोटा बना लिया, यह भक्ति योग है। लंका को जलाने के लिए हनुमान जी ने कर्मयोग का आश्रय लिया, परंतु उनमें अहंता का भारीपन नहीं है, क्योंकि जिस महल पर वे खड़े होंगे वही भार से गिर पड़ेगा। इसीलिए हल्कापन अत्यंत आवश्यक है। इसीलिए देह विशाल परम हरु आई, मंदिर ते मंदिर चढ़ जाई। पाँच पच्चीस एक। कर्म के में अगर अहंकार का बोझ हुआ तो व्यक्ति को नीचे गिराए बिना नहीं रहेगा। हनुमान जी में महान कर्म होते हुए भी कर्तृत्वाभिमान नहीं है। सब कुछ करने के बाद भी श्री राम जब प्रशंसा करने लगे तो नित्य चरणों को ही देखने वाली श्री हनुमान जी श्री राम का मुख देखने लगे। श्री राम को हंसी आ गई कि लगता है कि अब तुम चरणों के स्थान पर मुख की उपासना करोगे। सुनी प्रभु बचन बिलो की मुख। पाँच बत्तीस। हनुमान जी ने कहा कि प्रभु मैं तो चरणों वाला ही हूँ, परंतु मुख इसलिए देखने लगा कि जब आपने नारद जी की प्रशंसा की थी कहीं वैसा ही मुख तो नहीं बना हुआ है। मैं देखना चाहता था कि मेरी प्रशंसा करते समय आपके मुख पर क्या भाव हैं। नारद जी को प्रशंसा सुनकर अभिमान हुआ तो आपने बंदर बना दिया था, परंतु मैं तो पहले से ही बंदर बनकर आया हूँ, फिर क्या भय है। सुनी प्रभु बचन बिलो की मुख, गात हर्षि हनुमंत, चरण परेउ प्रेमाकुल, त्राहि त्राहि भगवंत। पाँच बत्तीस।
चरणों से दृष्टि उठाकर मुख की ओर देखा और मुख से फिर चरणों की में आ गए। प्रभु हनुमान जी की बांह पकड़कर उठा रहे हैं। अद्भुत दृष्ट है। प्रभु हनुमान जी से कह रहे हैं कि उठो उठो। हनुमान जी ने कहा कि उठने में तो दोनों खो जाएंगे, यदि उठूंगा तो चरण भी खो जाएंगे। कोई गिरे हुए को उठाता है तो उठाने के बाद तुरंत हाथ छोड़ देता है। प्रभु प्रभु मैं तो यही चाहता हूँ कि जीव आपके चरणों में पड़ा रहे और आप उसे सदा पकड़े रहें, तभी उसके जीवन में पतन से मुक्त होने का भय समाप्त हो सकता है। आप यदि जीव का हाथ छोड़ दें तो फिर भी उसके जीवन में निश्चिंतता नहीं आ सकती। हनुमान जी ज्ञान, भक्ति, कर्म, दैन्य और शरणागति से अभिभूत हैं। ज्ञानी को तत्व ज्ञान दे देते हैं, भक्त को भक्ति का संदेश दे देते हैं, कर्मयोगी को कर्मयोग का संदेश दे देते हैं और शरणागत को निर्बलता और दैन्य का संदेश दे देते हैं तथा उन्हें भगवान के श्री चरणों का दर्शन करा देते हैं। जासु नाम भव भेषज हरन घोर त्रयशूल, सो कृपालु मोहि तो पर सदा रहु अनुकूल। सात एक सौ चौबीस क। बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, हनुमान जी की जय। नारायण नारायण।